How to send Android apps via WhatsApp. Guys आज की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप whatsapp के थ्रू एंड्रॉयड ऐप्स को कैसे सेंड कर सकते हैं। तो चलो गाइस वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस अगर आप whatsapp चैट के अटैचमेंट में चले जाए तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें डॉक्यूमेंट्स है, कैमरा है, gallery, audio, location and contact. इसका मतलब यह है गाइस कि आप whatsapp के थ्रू डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा आप audio and video file send कर सकते हैं, आप लोकेशन सेंड कर सकते हैं और आप कॉन्टैक्ट भी सेंड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एंड्रॉयड एप्लीकेशन को सेंड करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता whatsapp के अंदर। सो, अगर आप whatsapp के थ्रू एंड्रॉयड एप्लीकेशंस को सेंड करना चाहते हैं तो आपने जस्ट इस वीडियो को End तक देखना है। सो गाइज इसका एक बहुत ही सिंपल सोल्यूशन है। आपने क्या करना है, आपने जाना है और अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर देने के बाद गाइज आप लोगों ने यहाँ पर सर्च करना है ए पी के एक्सट्रैक्टर। आपने इस एप्लीकेशन को सर्च करना है guys. As you can see A P K extractor. So आपने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है guys. As you can see कि मैं इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो आपने इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल कर देने के बाद आपने इसको ओपन कर देना है। एप्लीकेशन ओपन कर देने के बाद गाइज आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। And as you can see guys कि मेरे मोबाइल के अंदर जितनी भी एप्लीकेशंस इंस्टॉल्ड है वो सारी एप्लीकेशंस यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके मोबाइल के अंदर जितनी भी एप्लीकेशंस इंस्टॉल्ड होगी गाइज वो एप्लीकेशंस भी आपको यहाँ पर कुछ इस तरह दिखाई देगी। अब यहाँ पर अगर आप किसी एप्लीकेशन को सेंड करना चाहते हैं whatsapp के ऊपर, तो यहाँ पर आपने सबसे पहले उस एप्लीकेशन की ए पी के फाइल क्रिएट करनी होगी। आपने किस तरह ए पी के फाइल क्रिएट करनी है गाइज? फॉर एग्जांपल अगर आप स्नैपचैट एप्लीकेशन की ए पी के फाइल क्रिएट करना चाहते हैं तो आपने स्नैपचैट एप्लीकेशन के आगे यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप कर देने के बाद गाइज आपने सिंपली यहाँ पर शेयर के ऊपर टैप कर लेना है। शेयर के ऊपर गाइज आप जैसे ही टैप करोगे आपकी ए पी के फाइल क्रिएट हो जाएगी। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने जाना है अपने मोबाइल के स्टोरेज में। स्टोरेज में जाने के बाद आपने यहाँ पर डिवाइस स्टोरेज को ओपन करना है और इसको ओपन करने के बाद guys as you can see के यहाँ पर आपको एक फोल्डर मिलता है एक्सट्रैक्टेड ए पी केस के नाम से। आपने इसको ओपन करना है और इसको ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर हमारी स्नैपचैट की ए पी के फाइल सेव हो चुकी है as you can see guys. So अगर आप इस फाइल को सेंड करना चाहते हैं, इस एप्लीकेशन को सेंड करना चाहते हैं whatsapp के थ्रू, तो आपने इस एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस कर देने के बाद आपने यहाँ पर शेयर के ऊपर टैप करना है और शेयर के ऊपर टैप कर देने के बाद guys as you can see कि यहाँ पर whatsapp एंड whatsapp बिजनेस दोनों आ चुके हैं। क्योंकि मैं whatsapp बिजनेस भी यूज़ करता हूँ तो यहाँ पर whatsapp बिजनेस भी आ चुका है। आपने जस्ट यहाँ से जिस whatsapp के ऊपर आप सेंड करना चाहते हो आपने उसके ऊपर टैप करना है और उसके ऊपर टैप कर देने के बाद आपने यहाँ पर उस कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करना है जिसको आप ये एप्लीकेशन सेंड करना चाहते हैं और सेलेक्ट कर देने के बाद आपने यहाँ पर सेंड के ऊपर टैप कर लेना है। सेंड के ऊपर आप जैसे ही टैप करोगे guys as you can see कि यहाँ पर एपीके फाइल सेंड हो रही है। सो गाइज आप इसी तरह किसी भी एप्लीकेशन को सेंड कर सकते हैं whatsapp के थ्रू। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। Please like this video and don't forget to subscribe our channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.